खेड़ा पो कुण जान तो छोटकियो सो गांव, रामदास जी प्रकट भये चार खूंट में ना। खेड़ापा में जावता जाजी छाछर घाट, दूध दही घृत मोखड़ा भरिया रहसी माठ। महाराज आपको पता ही है कि चारण जाति के जो होते हैं वो जन्म से ही कविता पाठ कर लेते हैं, बोलना सीखे नहीं कविता पाठ। तो एक कोई चारण थे, वो कहीं भ्रमण करते करते अनेकों स्थान में गए और वहां गए तो प्रसाद भी मिला होगा, सब कुछ ठीक ठाक, परंतु जब खेड़ापा आए और धाम में खींच खाया तब उनको कविता सूझी। उन्होंने एक साखी बोली, उन्होंने अपनी एक रचना बनाई कि कोई शाहपुरा, कोई डीडवाना, कोई नगर नारायणा धावता है, कोई चाडी की खाड़ी में कूद पड़े पर खींच खेड़ा पे ही खावता है। जगह जगह गए लेकिन इतना ठाठ, और वास्तव में देखा जावे तो मारवाड़ में सही मामले में भाई पेट भरी जाए तो क्या तो खींचड़ों भरी जाए क्या राबड़ियों भरी जाए, कोई जगह खाली नहीं रहे के रहे भाई। कोई आदमी मकान की चुनाई करे और चुनाई में बीच में चीप वगैरह लगा करके कारीगर क्या बोलते हैं मजदूर के, भाई थोड़ा मसाला पतला कर, जितना मसाला पतला रहेगा बीच में जाएगा उतनी नींव उसकी दीवार मजबूत होगी। ऐसे ही खींच और कड़ी यहाँ का प्रसाद है प्रसिद्ध। आड़े दिन आओ और भाई तने खींच खाटेरो कोड तो खेड़ा पारो हो जा। हम थे बोलो भाई, मैं क्यों बोला मारी। तो खेड़ापा धाम की महिमा जगत प्रसिद्ध है, क्योंकि महापुरुषों ने यहाँ पर भजन किया और भजन का प्रताप चाहे कहीं पर भी बैठ करके करें, ये भाग है इस खेड़ापा गांव के। नहीं तो महाराज महाराज श्री तो कई जगह भ्रमण करते करते महलाना में भी तो भजन किया, आसोप में भजन किया, बड़ू में भी भजन किया, अनेकों जगहों पर महाराज जी ने भजन किया, लेकिन तो उजागर तो नाम खेड़ापा का होना था, इसलिए महाराज जी यहां पर विराजमान हो गए। धन्य है यहाँ के ग्रामीण जन, धन्य है यहाँ के पूर्वज, जिन्होंने इन महापुरुषों को यहाँ पर विराजमान होकर के भजन करने के लिए विशेष रूप से आग्रह किया और जिन्होंने संतों को विराजमान करा करके आग्रह किया, मैं तो समझता हूं उनकी सैकड़ों पीढ़ियों का उद्धार हो गया जो यहाँ पर स्थायी रूप से संतों को विराजमान होकर के भजन करने का आग्रह किया।
इसलिए इस धाम की जितनी महिमा कही जाए उतनी कम है। हमें तो लाभ लेना है, हमें तो अपने जीवन को धन्य बनाना है। यहाँ का रज रज, यहाँ का कण कण इतना पवित्र है। यहाँ जैसी जिसकी भावना तैसी तुरंत तैयार। सेवा की भावना लेकर के आओगे तो अनंत सेवा का लाभ प्राप्त होगा, और अगर कोई दुर्भावना लेकर के आएगा तो यहाँ करोड़ों गुना दुर्भावना का भी लाभ तत्काल मिल जाएगा।